हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। और इस वीडियो में एस सर के द्वारा दिए गए लेटेस्ट मैसेज के बारे में हम बात करने वाले हैं, जो बैक ऑफिस में डैशबोर्ड पर पॉपअप मैसेज के रूप में अवेलेबल है। और वो मैसेज आप अपडेट के टैब में Ash Mufareh सर के सेक्शन में भी जाके देख सकते हो फ्रेंड। और वो मैसेज में जो भी पॉइंट्स नोट हैं उसको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। एंड बैक ऑफिस में भी एक दो चेंजेस हुए हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड। सो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा ताकि एक एक पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ सके। सो सबसे पहले हम बात करते हैं पॉपअप मैसेज के बारे में। पॉपअप मैसेज में फ्रेंड अगर आप देखेंगे बैक ऑफिस जब आप लॉगिन करेंगे, सो बैक ऑफिस जैसे ही लॉगिन करेंगे तो डैशबोर्ड पर ही वो पॉपअप मैसेज आ जाता है, उसको आप अच्छे से देख सकते हो। सबसे पहले लाइन लिखी हुई है hello world change is coming. और इस लाइन को अगर हम आम लैंग्वेज में समझने की कोशिश करें, so hello world change is coming मतलब नमस्ते वर्ल्ड, मतलब नमस्ते फाउंडर्स, बदलाव आ रहा है। बदलाव मतलब onpassive dot com official website में आप बहुत सारे बदलाव देख रहे हैं, बहुत सारे चेंजेस देख रहे हैं। उसके बाद देखेंगे o founders dot net back office में भी कुछ कुछ चेंजेस यहाँ पे होते रहते हैं। इसके बाद आने वाले टाइम में हम बहुत सारे चेंजेस लेके आने वाले अपने प्रोडक्ट में, अपने टूल्स में, अपने सर्विसेज में, हर एक चीज़ में हम चेंजेस लेके आने वाले हैं। And most important point friend, internet की दुनिया में हम बहुत बड़ा बदलाव लेकर आने वाले हैं, क्योंकि हम जो अपने प्रोडक्ट के थ्रू, अपने टूल्स के थ्रू, अपने सर्विसेज के थ्रू जो वैल्यू जो वैल्यू हम प्रोवाइड करने वाले हैं पब्लिक को, मतलब मार्केट को, कस्टमर्स को जो हम वैल्यू प्रोवाइड करने वाले हैं वो बहुत ही डिफरेंट होने वाला है। और जो सिस्टम चला आ रहा है उसमें हम बहुत बड़ा सुधार करने वाले हैं। सो इंटरनेट की दुनिया में फ्रेंड बहुत बड़ा बदलाव लेकर आने वाले हैं हम अपने टूल्स के जरिए, अपने प्रोडक्ट के जरिए, अपने सर्विसेज के जरिए। सो ये सारे चेंजेस हमें आने वाले टाइम में day by day by day by देखने को मिलती रहेंगे फ्रेंड। अभी आपको onpassive dot com में, फिर आपको ofounders dot net website में, ऐसे ही आपको वन बाय वन आपको चेंजेस देखने को मिलने वाली हैं, because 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 we are in launching process, right friend. और पॉपअप मैसेज में फ्रेंड नेक्स्ट लाइन है new website done for you, यानी कि इस वीक में जो वेबसाइट हमारा लाइव होना था वो हो चुका है। यानी कि मंडे को हमारा फर्स्ट वेबसाइट लाइव हो चुका था, उसके बाद यस्टरडे थर्सडे को सेकेंड वेबसाइट हमारा लाइव हो चुका है जो इस वीक में होना था। जैसा कि सर का अपडेट था कि इस वीक में दो वेबसाइट लाइव होगा, मंडे एंड थर्सडे को, राइट फ्रेंड। और आने वाले टाइम में ऐसे ही और भी चीज़ें हमारे यहाँ पे होने वाली हैं, जिसका यहाँ पे जो हमारा वेबसाइट लाइव हुआ है तो इसका लिंक ऑलरेडी हमारे बैक ऑफिस में अवेलेबल हो चुका है। बैक ऑफिस में आप आएंगे तो सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में कॉर्नर पे आप क्लिक करेंगे, यानी कि मेनू बार में आएंगे, वहाँ पे आपका एक माई लिंक का ऑप्शन मिलेगा, माई लिंक का टैब मिलेगा, उसमें आप क्लिक करोगे, उसमें आपका एक, जब आप माई लिंक पे क्लिक कर दोगे तो सबसे पहला आपका लिंक आएगा ऑन पैसिव लिंक। तो उस ऑन पैसिव लिंक पे आप क्लिक करोगे, जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारे लिंक आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एकदम नीचे जाना है, स्क्रॉल करके एकदम नीचे जाओगे, then वहाँ पे ऑन पैसिव लिंक नंबर 64 जो कि मंडे के वेबसाइट के लिए था, उसके बाद लिंक नंबर 65।
जो थर्सडे के वेबसाइट के लिए अवेलेबल है फ्रेंड्स, उसको आप क्लिक करके देख सकते हो या फिर डायरेक्टली आप onpassive dot com को सर्च करके देख सकते हो, जैसा कि मैंने यस्टरडे वीडियो में आपको सारा एक्सप्लेन किया था। राइट फ्रेंड, नेक्स्ट लाइन यहाँ पे लिखी है friend, keep on inventing. Next line है कीप ऑन इन्वेंटिंग, जिसका हिंदी में अगर बात करें तो जिसका मतलब होता है आविष्कार करते रहो, मतलब नए नए चीज़ें लाते रहो, इन्वेंशन करते रहो, नए नए आइडियाज़ के ऊपर, नए नए टूल्स के ऊपर, नए नए प्रोडक्ट के ऊपर। तो ये सारी चीज़ें हमारी onpassive में चल रही हैं फ्रेंड। और अभी आप देख पा रहे हो onpassive dot com पे, जैसा कि हम सभी को पता है, अभी हमारा पहले एक वेबसाइट आता था मंडे को, अब हमारा वीक में दो बार आ रहा है। इसके बाद लगभग I think दो तीन वीक के बाद हमारे वेबसाइट पे यानी कि onpassive dot com पर आ, तीन बार वीक में चेंज होने वाला। उसके कुछ दिन बाद हर दिन हमारा वेबसाइट चेंज होने वाला है। फील कीजिए फ्रेंड, अगर वीक में दो बार चेंज हो रहा है तो हमारे अंदर इतनी खुशी आ रही है। फील कीजिए जब तीन बार चेंज होगा वीक में, तब आपकी खुशी क्या होगी। एंड उस मोमेंट को आप फील कीजिए जिस दिन हमारा हर दिन onpassive dot com website change होगा। हर दिन, हर दिन, हर दिन, हर दिन आपको नया लुक, नया आ, नया फीचर, नए कंटेंट, वो सारी चीज़ें आपको देखने वाले हैं। आने वाले टाइम में बहुत सारे कंटेंट आपको दिखने वाले हैं, राइट फ्रेंड। तो वो मोमेंट को आप फील कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको उस टाइम पे कैसा फील होगा। And most important point friend, ऐसे ही हमारा डोमेन, हमारा वेबसाइट भी हर दिन चेंज होगा। जिस दिन हमारा डोमेन वेबसाइट बनेगा वो भी हर दिन ऐसे ही उसका वेब पेज चेंज होता रहेगा। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये फीचर्स हैं हमारा फ्रेंड, जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव करने वाला है मार्केट को, यानी कि कस्टमर्स को, यानी कि विजिटर्स को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव करने वाला है हमारा ये फीचर, यानी कि जो हम ये चेंजेस करते रहते हैं हर दिन, ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव करने वाला है। और डेफिनेटली फ्रेंड, हम नए नए आइडियाज़ के ऊपर, नए नए टूल्स के ऊपर, नए नए सर्विसेज के ऊपर हमारा यहाँ पे फोकस रहता है, यानी कि onpassive का फोकस रहता है। और डेफिनेटली आने वाले टाइम में नई नई चेंजेस हम लेके आने वाले हैं, नए नए इन्वेंशन हम करने वाले हैं, वो चाहे टूल्स का हो या फिर आइडियाज़ का हो, बहुत सारी चीज़ें हमारे onpassive में आने वाली हैं, यानी कि नई नई चीज़ें हम करने की हमेशा कोशिश करते रहेंगे onpassive के अंदर फ्रेंड। सो ये था फ्रेंड Ash सर के द्वारा दिया गया मैसेज। अब हम बात करते हैं बैक ऑफिस में जो चेंजेस हुए हैं उसके बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं ओ नेटवर्क के बारे में। अगर आप बैक ऑफिस में ओ नेटवर्क में जाओगे तो देखोगे आपके सामने जो सर्कल आता है घूमता हुआ, उसको अगेन यस्टरडे शाम को चेंज किया गया है और ये तीसरी बार उसको चेंज किया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप वहाँ पर एक मिनट होल्ड करोगे और उस सर्कल को आप देखोगे जो घूमता रहता है, जो गोला है, जैसे भी आप उसको समझ सकते हो, राइट, तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। उसको आप देखिए, उसमें onpassive का लोगो भी लगा हुआ है और वर्ल्ड का जो सारी चीज़ें हैं वो भी वहाँ पे सर्कल के रूप में घूम रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है देखने में फ्रेंड, उसको आप देखिए। और उसका यूज तो वही है, जैसा कि दो ऑप्शन वहाँ पे था, दो यूज था उसका, पहला पोस्ट को क्रिएट करने के लिए, दूसरा बैक टू टॉप यानी कि सबसे ऊपर जाने के लिए, तो उसका यूज वही है जो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया हो फ्रेंड, राइट। उसको आप देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। दूसरा यहाँ पे जो हमारा डैशबोर्ड पे फाउंडर्स नंबर है तो वो भी हमारा डिक्रीज होता रहता है, उसको भी आई होप आप लोग देखे होंगे, समझे होंगे और काफ़ी इंटरेस्टिंग है फ्रेंड। इसी तरीके से हमारा यहाँ पे बैक ऑफिस में भी कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहते हैं। So definitely friend back office को लॉगिन करके ये सारे मैसेज को पढ़िए, ये सारे चेंजेस को देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और ऐसे ही आने वाले टाइम में बहुत सारे चेंजेस आने वाले friend. So please trust on the process, we are so in it to win it.